Hello friends, myself Rohan, आप देख रहे हैं मेरे चैनल IT solution. तो देखिए फ्रेंड, आज की जो वीडियो है, हम किस प्रकार से एक जो डीवीडी की motherboard है उससे किस प्रकार से एक Usb Player जो है बनाना सीखेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो है, बहुत ही यूजफुल वीडियो है फ्रेंड। हम इससे आराम से जो सी आर टी टीवी पर कनेक्शन कर कर वीडियो का मज़ा ले सकते हैं, वो भी एच डी क्वालिटी में। और उसके बाद देखिए फ्रेंड, आपने अगर हमारे चैनल IT solution को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, मैं ऐसा ही वीडियो बनाता रहता हूँ। तो देखिए फ्रेंड, हमारे पास जो है जो Usb Player जो है बनाने के लिए सबसे पहला जो है हमें एक motherboard चाहिए, दूसरा जो है फ्रेंड हमें एक उसी डीवीडी का जो पैनल चाहिए फ्रेंड, और उसके बाद एक चार्जर चाहिए जिससे हम पावर देंगे फाइव वोल्ट चार्जर। तो चलिए इसकी जो कनेक्शन किस प्रकार से है वो मैं आपको बता देता हूँ। देखिए मेरे पास और एक motherboard है, इससे मैं आपको कनेक्शन दिखा देता हूँ, क्योंकि इसमें जो वायर है ये उसको जो है क्लोज कर दिया है। देखिए वो जो प्रिंटेड को। तो चलिए मैं आपको इसकी जो प्रिंटर पे बता देता हूँ किस प्रकार से इसकी जो कनेक्शन है। सबसे पहला जो मैं आपको बता देता हूँ कि किस प्रकार से जो यूएसबी कनेक्शन होगा। देखिए यूएसबी का जो चार वायर होता है, इस तरफ जो नेगेटिव होता है और इस तरफ जो पॉजिटिव होता है। हम क्या करेंगे, नेगेटिव वायर को देखिए, ये जो हमारा जो motherboard होगा उसमें लिखा हुआ होगा G N D, D P, D M और फाइव वोल्ट। तो देखिए इस प्रकार से कुछ लिखा हुआ होगा। तो हम क्या करेंगे, जी एन डी पर हम जो नेगेटिव कनेक्शन किया है यूएसबी ड्राइव के लिए वो हम यहाँ पर कनेक्शन कर लेंगे, और दूसरा जो डीपी का कनेक्शन किया है हमने, सेकंड जो वायर है नेगेटिव के पास वो हम डीपी पर कर देंगे, और तीसरा जो वायर है हम डीएम पर कर देंगे। उसके बाद देखिए ये जो पॉजिटिव है वो हम फाइव वोल्ट कर, कर देंगे। तो किसी में भी जो चार सिरा का जो है टर्मिनल नहीं है, सिर्फ यहाँ पर है। आप आसानी से पहचान लोगे कि कहाँ पर जो है हमारे यूएसबी कनेक्शन होगा। देखिए यहाँ पर यूएसबी कनेक्शन होता है। उसके बाद देखिए हम मैंने आपको पैनल की कनेक्शन जो है बता देता हूँ। देखिए पैनल की कनेक्शन में आपको ध्यान देना है कि G N D, D A T, S T B, C L K, I R और फाइव वोल्ट लिखा हुआ होगा। आप क्या करेंगे, सबसे पहला जो है इस पर जो है आप छः वायर जो है कनेक्शन कर लेंगे। दूसरे बात जो है फ्रेंड, जो पैनल होगी इस पैनल पर भी आपको जो है लिखा हुआ होगा। देखिए पैनल पर फाइव वोल्ट लिखा है यहाँ पर। उसके बाद जो है ये I R का है तो आर लिखा है। उसके बाद देखिए यहाँ पर ग्राउंड का है तो जी लिखा है, एस सी डी। इस प्रकार से जो कनेक्शन है आपको देखकर यहाँ पर जो कनेक्शन है यहाँ पर कर लेना है, आपको कनेक्शन में कोई दिक्कत नहीं आएगा। उसके बाद जो है फ्रेंड हमारे Usb Player को चालू करने के लिए हमें देखिए यहाँ पर फाइव वोल्ट लिखा है, यहाँ पर फाइव वोल्ट लिखा है। इस दोनों को आपस में एक जंपर के सहायता से शॉर्ट कर देना है और ग्राउंड पर और फाइव वोल्ट पे जहाँ पर हमें सप्लाई देना है तो ये जो मदरबोर्ड है वो चालू हो जाएगा। पर फ्रेंड जो हमारा यूएसबी कार्ड जो है इसको वो रीड नहीं कर पाएगा। उसको रीड करने के लिए हमें थोड़ा मॉडिफाई करना पड़ेगा जो बोर्ड में। तो मॉडिफाई कुछ नहीं है फ्रेंड, थोड़ा थोड़ा ही है, शॉर्ट करना है। देखिए तो जीएनडी और इन को जो है इसको आप शॉर्ट कर लीजिए। उसके बाद एस डब्ल्यू और जो ग्राउंड है इस दोनों को आपस में शॉर्ट कीजिए। इतना करने पर हमारे जो Usb Player है वो चालू हो जाएगा। देखिए मैंने भी यहाँ इस सर्किट पर भी मैंने जो है देखिए एस डब्ल्यू और जी एन डी को शॉर्ट किया है। उसके बाद फाइव वोल्ट फाइव वोल्ट को शॉर्ट कर कर यहाँ पर देखिए सप्लाई दिया है। उसके बाद ग्राउंड और जो इन है इस दोनों पर भी मैंने शॉर्ट कर दिया है दोनों टर्मिनल को। यहाँ पर मैंने जो है यूएसबी कनेक्शन किया है। चलिए फ्रेंड मैं आपको सर्किट को जो है टेस्ट करके दिखा देता हूँ, वो भी एक सी आर टी टी वी पर। तो चलिए सी आर टी टी वी के ओर चलते हैं। तो देखिए फ्रेंड हम जो सी आर टी टी वी को ऑन कर चुके हैं। देखिए हमारे जो सर्किट पर उसमें भी हमने पावर दे दिया है। देखिए हम यहाँ पर जो वीडियो केबल है वो हम इनपुट कर रहे हैं। इनपुट जैसे ही करते हैं देखिए इसकी जो सेवर मोड है वो ऑन हो चुका है डीवीडी का। देखिए उसके बाद चलिए हम जो पेन ड्राइव है हमारे पास उसको हम इनपुट कर कर देखते हैं। तो चलिए पेन ड्राइव को मैंने यहाँ पर इनपुट करने के बाद देखिए कुछ इस प्रकार से जो है आ चुका है। उसके बाद देखिए हमने जो यहाँ पर एक ही वीडियो पेन ड्राइव पर इनपुट किया था, तो यहाँ पर देखिए वन वीडियो दिखा रहा है। तो चलिए उसको हम प्ले कर दिखा देता हूँ। तो देखिए फ्रेंड आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना और हमारे चैनल को जो है सब्सक्राइब कर लेना।